C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर आठ, सबक दो। चाँद में परियाँ रहती हैं।
अम्मा बाजी कहती हैं, चाँद में परियाँ रहती हैं। रात को पर फैलाती हैं और उतर कर आती हैं। सब बच्चों को सुलाती हैं और फिर ख्वाब दिखाती हैं। अम्मा बाजी कहती हैं, चाँद में परियाँ रहती हैं। मैं तो आज न सोऊँगा, रात गए तक जागूँगा। बाहर बाग में बैठूँगा, चाँद की परियाँ देखूँगा। अम्मा बाजी कहती हैं, चाँद में परियाँ रहती हैं।
अफसर मेरठी। इस सफ़े पर दो तस्वीरें हैं। एक तस्वीर में चाँद पर एक परी बैठी हुई है और दूसरी तस्वीर में एक बच्चा बाग में एक बेंच पर बैठा चाँद को देख रहा है।
सफ़ा नंबर नौ, खरगोश और चिड़िया।
चिड़िया और खरगोश आपस में दोस्त थे। चिड़िया जामुन के पेड़ पर रहती थी। खरगोश का खानदान भी पास ही रहता था। एक दिन खरगोश चिड़िया के साथ अपनी खाला से मिलने गया। खाला दोनों को देखकर बहुत खुश हुई। खालू भी खुशी से खड़े थे। खाला ने जल्दी जल्दी खरगोश के लिए रोटी पकाई, चिड़िया को चावल और चने दिए। फिर सबने जी भरकर हलवा खाया।
इस सफ़े पर तीन तस्वीरें हैं। एक तस्वीर में एक डाल पर एक चिड़िया बैठी है, जबकि दूसरी तस्वीर में दो खरगोश और एक चिड़िया है और खाना रखा हुआ है उनके सामने। तीसरी तस्वीर में एक पेड़ की डाल पर चिड़िया बैठी हुई है, जबकि पेड़ के नीचे खरगोश बैठा हुआ है। सफ़ा नंबर दस, असातिज़ा के लिए हिदायात।
इस सबक के दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा चाँद में परियाँ रहती हैं नज़्म है और दूसरा हिस्सा खरगोश और चिड़िया नस्र है। इन दोनों हिस्सों की मदद से जीम ग्रुप की तदरीस की जाए।
इस नज़म को जमात में कई बार पढ़ने के बाद बच्चों से मालूम करें कि इसमें ऐसे कौन से अल्फाज हैं जिनमें जीम की आवाज़ का इस्तेमाल हुआ है। बच्चे बाजी और आज कहेंगे।
फिर मालूम कीजिए कि ऐसे कौन से अल्फाज हैं जिनमें चे की आवाज़ का इस्तेमाल हुआ है। बच्चे चाँद तो कहेंगे ही, मुमकिन है लफ्ज़ बच्चा भी बता दें।
अब एक बार फिर नज़्म पढ़कर सवाल कीजिए कि वो लफ्ज़ बताएँ जिसमें खे की आवाज़ का इस्तेमाल हुआ है। तवज्जो से सुनने वाले बच्चे ख्वाब कहेंगे।
बाजी, आज, चाँद, बच्चे और ख्वाब की आवाज़ों की रोशनी में बच्चों को जीम ग्रुप से वाकिफ़ करवाइए, यानी जीम, चे, हे, खे।
इस कहानी की मदद से जीम ग्रुप के अल्फाज मालूम कीजिए, जैसे चिड़िया, खरगोश, जामुन, खानदान, खाला, खुश, खालू, जल्दी, चावल चावल, चने और हलवा। बच्चों को जीम ग्रुप की ज़ैली शक्ल बताइए और मश्क करवाइए, यानी जीम, चे, हे, खे।
मश्क एक, हुरूफ़ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। हे, जीम बराबर खाली जगह। जीम जीम बराबर खाली जगह। सफ़ा नंबर ग्यारह। ते, खे, ते बराबर खाली जगह। खे, अलिफ, नून बराबर खाली जगह। चे, अलिफ चे, अलिफ बराबर खाली जगह। चे, अलिफ, चे, ये बराबर खाली जगह। हे, अलिफ, जीम, ये बराबर खाली जगह। दो, लफ्ज़ों के हुरूफ़ अलग करवाइए। आज बराबर खाली जगह। चुप बराबर खाली जगह। बच बराबर खाली जगह। जब बराबर खाली जगह। बहस बराबर खाली जगह। खान बराबर खाली जगह। हिना बराबर खाली जगह। जामुन बराबर खाली जगह। बचना बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर बारह। तीन, तस्वीरों को उनके पहले हर्फ से मिलवाइए। हर्फ हैं खे, चे, हे, जीम। तस्वीर है चमचा, खरगोश, जहाज़, हाजी।
चार। इन हुरूफ़ को लिखवाइए। जीम खाली जगह, चे खाली जगह, हे खाली जगह, खे खाली जगह।
सफ़ा नंबर तेरह। पाँच। इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। हज, खाली जगह। खान, खाली जगह। बचाना, खाली जगह। तख्त, खाली जगह। छः। मुनासिब हर्फ से लफ्ज़ मुकम्मल करवाइए। ते, खाली जगह, ते, बराबर, तख्त। बे, खाली जगह, ते, बराबर, बचत। बे, खाली जगह, से, बराबर, बहस। चे, खाली जगह, अलिफ, बराबर, चना। सात। नीचे लिखे अल्फाज को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ बुलंद आवाज़ से पढ़वाइए। जनाब, हिना, बचत, हिबाब, हाजत, काफ़िला।
सफ़ा नंबर चौदह। आठ। दरख्त की तस्वीर में रंग भरवाइए। यहाँ पर दरख्त की एक तस्वीर है जिसमें रंग भरना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.